हेलो दोस्तों, मैं हूं Akash Deep verma, Hindi voice YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस video में हम लोग भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 45वां अधिवेशन जो उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था, 46वां अधिवेशन जो 1931 में हुआ था और 50वां अधिवेशन जो 1937 में हुआ था, इन तीनों अधिवेशन के बारे में इस video में हम लोग पढ़ेंगे। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 45वां अधिवेशन। यह अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था और यह अधिवेशन लाहौर में करवाया गया था। इस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी Jawaharlal Nehru ने और इस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया था और इसी अधिवेशन के दौरान अनुमति दिया गया था सविनय अवज्ञा आंदोलन को, जो Gandhiji के द्वारा चलाया जाना था। और इस अधिवेशन में निर्णय लिया गया था कि 26 जनवरी को प्रत्येक वर्ष स्वतंत्रता दिवस मनाने का निर्णय लिया गया था। कांग्रेस का 45वां अधिवेशन जो उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था, लाहौर में कराया गया था अधिवेशन और इस अधिवेशन की अध्यक्षता Jawaharlal Nehru ने किया था। इसमें पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया था, सविनय अवज्ञा आंदोलन को मंजूरी दिया गया था और प्रत्येक वर्ष 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस मनाने का निर्णय लिया गया था। उसके बाद देखते हैं कांग्रेस का 46वां अधिवेशन। यह अधिवेशन उन्नीस सौ इकतीस में हुआ था। यह अधिवेशन कराची में कराया गया था। इस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी Sardar Vallabhbhai Patel ने। इस अधिवेशन में मौलिक अधिकारों के बारे में घोषणा किया गया था और इस अधिवेशन में समझौता किया को मंजूरी स्वीकृति दिया गया था, मंजूरी दिया गया था। गांधी इरविन समझौता को स्वीकृति दिया गया था। कांग्रेस का 46वां अधिवेशन उन्नीस सौ इकतीस में हुआ था, कराची में यह अधिवेशन करवाया गया था। इस अधिवेशन की अध्यक्षता Sardar Vallabhbhai Patel ने किया था। मौलिक अधिकार की मांग की गई थी, इसकी घोषणा की गई थी और इस अधिवेशन में गांधी इरविन समझौता को स्वीकृति मिला था। उसके बाद देखते हैं कांग्रेस का 50वां अधिवेशन। देखिए, कांग्रेस का 50वां अधिवेशन उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ था। यह अधिवेशन फैजपुर में हुआ था। इसमें विशेष बात यह थी कि यह प्रथम अधिवेशन है जो एक गांव में संपन्न हुआ था। इस अधिवेशन की अध्यक्षता Jawaharlal Nehru ने किया था और इसमें विशेष बात यह थी कि इस अधिवेशन में तेरह सूत्री अस्थायी कृषि कार्यक्रम को घोषित किया गया था। पचासवां अधिवेशन उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ था, फैजपुर में कराया गया था, जो कि एक गांव में हुआ था। यह प्रथम अधिवेशन है जो एक गांव में संपन्न हुआ था। इस अधिवेशन की अध्यक्षता Jawaharlal Nehru ने किया था और तेरह सूत्री अस्थायी कृषि कार्यक्रम घोषित किया गया था कांग्रेस के पचासवां अधिवेशन में। तो इस video में हम लोगों ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पैंतालीसवां अधिवेशन, छियालीसवां अधिवेशन और पचासवां अधिवेशन के बारे में पढ़ा। आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल Hindi Voice को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें और video को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।